Hello friends, this is Ajit Kumar and I welcome you to this YouTube channel Competition Community. आज हमारा pronoun का ये थर्ड लेक्चर है। इसके पहले pronoun के पिछले दो लेक्चर्स में हम लोगों ने pronoun को बिल्कुल basic level से, जीरो लेवल से पढ़ना शुरू किया था और पिछले दो लेक्चर्स में हम लोगों ने personal pronoun and possessive pronoun को कवर किया, उनके सारे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट को सीखा और उन सारे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट को सीखने के बाद उन सारे कॉन्सेप्ट एंड रूल्स पर बेस्ड आपके एसएससी प्रीवियस ईयर में पूछे गए कुछ क्वेश्चन को हम लोगों ने सॉल्व किया। ठीक है, तो आइए आज के इस क्लास को हम लोग आगे बढ़ाते हैं और आज के क्लास को भी या pronoun के जितने भी रिमेनिंग लेक्चर्स हैं उन सबको हम लोग कवर करेंगे बिल्कुल basic level से। इसका उद्देश्य क्या है, ऐसा हम लोग क्यों कर रहे हैं, ताकि हम ऐसे बच्चों को सहायता पहुंचा सकें जो बिल्कुल इंग्लिश में वीक हों, जो किसी भी तरीके से अंग्रेजी में अपने आप को बहुत कमज़ोर, असहाय महसूस करते हों, ठीक है, जो रूरल बैकग्राउंड से बिलोंग करते हों और इंग्लिश के कारण उनको लगता है कि उनका एसएससी में सिलेक्शन नहीं हो पा रहा है। ठीक है, हम ये निःशुल्क बैच लेकर आए हैं, इस उद्देश्य के साथ लेकर आए हैं ताकि किसी भी प्रकार से आर्थिक रूप से कमज़ोर बच्चों को हम लोग अपनी सेवा उपलब्ध कराकर उनका सिलेक्शन एसएससी में जल्द से जल्द करा सकें। ठीक है, और हमारा ये जो वीडियो लेक्चर चल रहा है ये आप सभी बच्चों के लिए चल रहा है, उन सभी एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से चल रहा है जो एसएससी के द्वारा कंडक्ट किए जाते हैं। अभी फ़िलहाल हम लोगों के सामने दो एग्ज़ाम हैं, पहला SSC CGL combined graduate level और दूसरा CHSL। ठीक है, तो इन दोनों ही एग्ज़ाम के उद्देश्य से, इन दोनों के एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से यदि हम बात करें तो दोनों के टीयर वन का सिलेबस सेम है और जो क्वेश्चन का लेवल होता है वो बिल्कुल सेम होता है। ठीक है, तो ये जो हमारा वीडियो सेशन चल रहा है या हम लोगों का ये जो वीडियो सीरीज चल रहा है ये बिल्कुल निःशुल्क है, इसमें किसी भी प्रकार का कोई भी हिडन शुल्क इंक्लूड नहीं है। ठीक है, और इसका लाभ आप सभी लोग ले सकते हैं। और तो और इसके साथ ही साथ हम लोग इसका पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड कराते हैं। और जैसा कि आप किसी भी अच्छे बुक में या किसी भी पेड कोर्स को परचेज़ करते हैं तो वहाँ पे जैसे आपको प्रैक्टिस सेट मिलता है, उससे ज़्यादा प्रैक्टिस सेट हम लोग आपको यहाँ पे प्रोवाइड करवा रहे हैं। ठीक है, तो आप हमारे पीडीएफ को या जो प्रैक्टिस सेट है उन सबको हमारे वेबसाइट से यूज़ कर सकते हैं। ये सारी सुविधाएं आपको वेबसाइट पे अवेलेबल होती है। हमारा शेड्यूल भी आपको वेबसाइट पे अवेलेबल होता है। उस पीडीएफ तक, प्रैक्टिस सेट तक आप कैसे पहुंचेंगे, इन सबों का लिंक हमारे यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, ठीक है। इनके अलावा भी यदि आपको उसका यूज़ करने में किसी भी प्रकार की कोई भी दिक्कत हो तो आप बेधड़क बेहिचक हमारा नाम लेकर हमारे कॉल नंबर पे, कॉन्टैक्ट नंबर पे किसी भी टाइम कॉल कर सकते हैं, ठीक है। आप किसी भी टाइम कॉल कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे ऑफिशियल टाइम में कॉल करें तो ज़्यादा बेहतर है, ठीक है। साढ़े दस बजे के बाद कॉल करें, शाम के सात बजे तक कॉल करें तो ज़्यादा बेहतर है, ठीक है। हमारा ये प्रयास होता है, हम सबों का ये प्रयास होता है कि हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर सेवा आप सभी बच्चों तक निःशुल्क उपलब्ध करवा सकें, ठीक है। और आप में से मैक्सिमम बच्चों का जल्द से जल्द एसएससी में सिलेक्शन करवा सकें, ठीक है। चलिए तो आज के इस वीडियो सेशन को हम लोग आगे बढ़ाते हैं। आगे बढ़ाने के पहले हम आपको रिमाइंड करवाते चलें कि यदि अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें। और हमारा ये वीडियो प्रत्येक मंगलवार और गुरुवार को शाम में पाँच बजे आता है। वीडियो को देखना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारा वीडियो या हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे, इसके लिए आप बेल आइकन को ज़रूर से हिट कर दें ताकि हमारे वीडियोज़ के सारे नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक ज़रूर से पहुंच जाएं, ठीक है। तो आइए बिना किसी विलंब के हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं। और आज के क्लास को यानी pronoun के थर्ड लेक्चर को शुरू करने के पहले pronoun में अब तक हम लोगों ने जो पढ़ा है उसका एक ग्लिम्स देखते हैं। pronoun के पिछले क्लास में हमने आपको ये टेबल बताया था। फर्स्ट क्लास में इन सारे का एग्जाम्पल लेके, इन सारे सेंटेंसेस का एग्जाम्पल लेके इनके माध्यम से हमने आपको अप्रोप्रिएट pronoun का यूज़ करना सिखाया था। फिर यहाँ पे हमने आपको pronoun का जो टेबल पढ़े थे उसका यूज़ करके इन सारे क्वेश्चंस को हम लोगों ने सॉल्व किया था। और उसके बाद इन सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करने के बाद यहाँ से pronoun के सेकंड लेक्चर में हमने आपको यहाँ से पढ़ाना शुरू किया था। वो बी का रूल क्या है, बी के साथ pronoun कैसा यूज होता है, बी को पढ़ने के बाद उसके वो सारे कॉन्सेप्ट हम लोगों ने पढ़े थे। उसके बाद हमने आपको pronoun के सेकंड लेक्चर में पढ़ाया था let but except and preposition, between, between में क्या है प्रेपोजिशन, इनके बाद क्या आता है ऑब्जेक्टिव कैसा आता है, और इन सारे रूल्स पे बेस्ड हम लोगों ने कुछ क्वेश्चन सॉल्व किए थे। उसके बाद two three one, one two three का ये जो कॉन्सेप्ट है जिसको आप बचपन से पढ़ते आए हैं उसको भी हमने पढ़ा था। उसको पढ़ने के बाद ये क्वेश्चन हम लोगों ने सॉल्व किया था। उसके बाद जो बिंग का कॉन्सेप्ट है इसको हमने पढ़ाया था, इसमें बेस्ड ये कुछ क्वेश्चन हमने आपको सॉल्व कराए थे। और फिर बिंग का कॉन्सेप्ट पढ़ने के बाद ये प्रेपोजिशन प्लस के जिसको हम लोग हमने आपको अभी भी तुरंत रिवाइज करवाते हुए बताया कि सेकंड लेक्चर में हमने पढ़ा आपको हमने आपको पढ़ाया था let but except and preposition, ये उसी के कॉन्सेप्ट के थ्रू सॉल्व हो जाता है। ये पॉसेसिव एडजेक्टिव, इसका क्या कॉन्सेप्ट है, इसका यूज़ करके ये कुछ क्वेश्चन हम लोगों ने सॉल्व किया था। और ये सारे क्वेश्चन अब तक यानी कि पिछले क्लास तक में हम लोगों ने जो पढ़ा था उनका यूज़ करके ये सब हम लोगों ने सॉल्व करने का प्रयास किया था।
ठीक है, यहाँ तक। अब आज के क्लास को हम लोग यहाँ से पढ़ना शुरू करेंगे, अर्थात आज के क्लास की शुरुआत हम सबसे पहले करेंगे डेमोन्स्ट्रेटिव। डेमोन्स्ट्रेटिव क्या होता है भाई? This, that, these and those. तो आइए इनको समझने के लिए हम लोग चलते हैं सबसे पहले बोर्ड की तरफ, और बोर्ड पे या बोर्ड के माध्यम से हम लोग यहाँ पे सीखना शुरू करते हैं कि इनका कॉन्सेप्ट क्या होता है और इसका यूज़ करके कैसे आपके SSC exam में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सबसे पहले शुरुआत करते हैं हम लोग basic level से। देखिए ये this, that, these and ये दोज, इन चारों का यूज़ हम लोग करते हैं। इन चारों को कहते हैं हम लोग डेमोन्स्ट्रेटिव। डेमोन्स्ट्रेटिव इसको क्यों कहते हैं? डेमोन्स्ट्रेट का मीनिंग क्या होता है? डेमोन्स्ट्रेट का मीनिंग होता है प्रदर्शित करना। क्या होता है? प्रदर्शित करना। जैसे आप कभी कहीं कपड़ा खरीदने जाते हैं तो किसी भी कपड़े के दुकान में जाते हैं, वहाँ सेल्समैन होता है, सेल्समैन जो होता है वो कुछ कपड़े आपको दिखाता है, ठीक है। वो क्या करता है? डेमोन्स्ट्रेट करता है, इसको देखिए, उसको देखिए, इसमें से किसी को पसंद कीजिए एंड सो ऑन। यही काम ये करता है, ठीक है। तो इसका काम है डेमोन्स्ट्रेट करना, प्रदर्शित करना। जैसे हम आपके सामने यदि पहली बार आए, आप हमें नहीं जानते हैं, हम आपको नहीं जानते हैं, ठीक है, तो हम आपके सामने कह सकते हैं दिस इज़ अजीत कुमार, मतलब आवाज़ के माध्यम से आपके सामने प्रस्तुत होके हम आपको ये बताने का प्रयास कर रहे हैं कि आप देखिए मैं अजीत कुमार हूँ, ठीक है। इस प्रकार से हम अपना इंट्रोडक्शन, अपना परिचय आपको देते हैं, ठीक है। अब देखिए इनके बारे में आप बचपन से जानते हैं। क्या जानते हैं बचपन से भाई? कि ये दोनों कैसे होते हैं, तो ये दोनों होते हैं सिंगुलर, ठीक है, इसको आप बचपन से जानते हैं। और इनको भी आप जानते हैं कि ये दोनों कैसे होते हैं, तो ये दोनों होते हैं प्लूरल। अब इसमें हम लोग देखें दिस का प्लूरल क्या होता है, दीज, और ये दैट का प्लूरल क्या होता है, दोज, ठीक है। दिस और दीज का प्रयोग करते हैं नज़दीक के वस्तु को या व्यक्ति को बताने के लिए, नज़दीक के चीज़ों के डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए, प्रदर्शित करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं दिस और दीज का, ठीक है। जबकि दूर के वस्तु को बताने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं दैट और दोज का, तो वो वस्तु भी हो सकता है, व्यक्ति भी हो सकता है, ठीक है। ये हम लोगों ने बचपन से पढ़ा है। अब इसमें सीखना ये है कि ये जो दिस और दैट है, दिस और दैट, इनका यूज़ pronoun के तौर पर भी होता है और इनका यूज़ एडजेक्टिव के तौर पर भी होता है। तो ये कब pronoun हो जाते हैं, और यही दोनों ने ये चारों के चारों, ये चारों के चारों pronoun का भी काम करते हैं और एडजेक्टिव का भी काम करते हैं। तो आइए सबसे पहले हम लोग सीखें कि कैसे समझें कि कब ये pronoun का काम करेगा, कब ये pronoun का काम करेगा, कब ये एडजेक्टिव का काम करेगा, ठीक है। देखिए बड़ा सिंपल सा एग्जाम्पल है। This is my pen. इसी सेंटेंस को हम दूसरी तरीके से एक्सप्रेस कर सकते हैं, this pen is mine, correct. ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब जरा ध्यान से देखिए, यहाँ पे इन दोनों ही सेंटेंसेस में दिस का यूज किया गया है। अब ये देखिए, ये क्या है, नाउन है। नाउन के पहले आया तो नाउन के पहले आता क्या है, एडजेक्टिव। नाउन <clears throat> नाउन के पहले क्या आता है, एडजेक्टिव आता है। इसलिए ये सेकंड सेंटेंस में जो दिस लिखा गया है ये है डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव। क्या है ये, डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है। ऊपर वाले सेंटेंस में देखिए ये क्या है, तो ये है वर्ब। ये वर्ब के पहले लिखा गया है, इसलिए इसको हम लोग कहते हैं pronoun. क्या कहते हैं, pronoun कहते हैं। ठीक है, बात समझ में आ रही है। ऊपर वाले केस में यही दिस काम कर रहा है demonstrative pronoun का, और नीचे वाले सेंटेंस में यही दिस काम कर रहा है डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव का, डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव का। ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो इस तरीके से दिस, दैट, दीज और दोज, इन चारों में से किसी का यूज आपको कहीं भी दिखाई दे, और यदि इन चारों में से कोई भी कहीं भी किसी भी सेंटेंस में नाउन के ठीक पहले लिखा गया हो तो उसी को हम लोग कहेंगे डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव। और यदि इन चारों में से किसी का प्रयोग कहीं भी किसी भी सेंटेंस में वर्ब के पहले किया गया हो तो इन चारों में से जो भी वहाँ प्रेजेंट होगा उसको हम लोग कहेंगे demonstrative pronoun. बात समझ में आ गई। अब इनके ग्रामर की तरफ हम लोग चलें। इनके ग्रामर का कॉन्सेप्ट क्या है, आइए इसको सीखते हैं। तो इनका ग्रामर का कॉन्सेप्ट है कि ये जो दिस और दैट होते हैं, दिस और दैट होते हैं, इनके बाद यदि यहाँ पे कोई नाउन आए या वर्ब आए, जो भी आए, सब का सब रहेगा सिंगुलर। कैसा रहेगा? सिंगुलर रहेगा। ठीक है, लेकिन दीज और दोज, दीज और दोज, इन दोनों में से कोई भी आए, इनके बाद यदि कोई नाउन आए या इनके बाद कोई वर्ब आए, ये सब के सब कैसे रहेंगे? तो सब के सब रहेंगे प्लूरल। बात समझ में आ रही है। चलिए, जैसा कि एक एग्जाम्पल ले लें हम लोग, यहीं पे दिस दैट वाले से शुरू कर लें। ये देखिए सेकंड वाले सेंटेंस में दिस है, दिस के बाद पेन, पेन कैसा है? सिंगुलर है। ठीक है, यहाँ पे पेन में यदि हम एस लगा दें तो यहाँ वर्ब कैसा हो जाएगा? प्लूरल हो जाएगा। और इस दिस को कन्वर्ट करना होगा किसमें? दीज में। ठीक है, बात समझ में आ रही है। काफ़ी साधारण सा, एकदम आसान सा कॉन्सेप्ट है। अब चलते हैं हम लोग इसके दूसरे कॉन्सेप्ट की तरफ, जिससे आपके एसएससी में बार-बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आइए हम लोग उसको सीखना समझना शुरू करते हैं। तो जैसा कि हमने आपको pronoun पढ़ाना शुरू किया था, तब भी हमने आपको बताया था कि pronoun का यूज हम लोग क्यों करते हैं, तो उसके बारे में हमने आपको बताया था। pronoun का यूज करते हैं नाउन को रिपीट, रिपीट होने से बचाने के लिए, रिपीटिशन को रोकने के लिए, नाउन के रिपीटिशन को रोकने के लिए, रिपीट होने से बचाने के लिए, सेंटेंस को छोटा करने के लिए, सुंदर बनाने के लिए हम लोग यूज करते हैं pronoun का। ठीक है, इसका जो मुख्य उद्देश्य है वो है नाउन को रिपीट होने से रोकना, बचाना। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम लोग। तो अब एक एग्जाम्पल लेते हैं। हम कहें the price, the price of, the price of this black pen, the price of this black pen is, is more than, more than the price of that pen. यहाँ जरा ध्यान से देखिए, ठीक है, सेंटेंस आपको थोड़ा सा बड़ा जरूर दिख रहा होगा, ठीक है, तो उसका टेंशन आप मत लीजिए। सबसे पहले आप इस सेंटेंस में देखिए, यहाँ पे पेन, अब ये ब्लैक पेन हो वाइट पेन हो, पेन तो है, ठीक है, और यहाँ पे भी देखिए क्या लिखा हुआ है, पेन लिखा हुआ है। अच्छा, चर्चा किसकी हो रही है, प्राइस की। ये भी देखिए यहाँ भी प्राइस लिखा हुआ है, यहाँ भी क्या लिखा हुआ है, प्राइस लिखा हुआ है। ठीक है, अब ये देखिए प्राइस क्या है, तो प्राइस होता है नाउन। ये नाउन देखिए यहाँ पे रिपीट कर गया, और repetition of noun is not allowed in English grammar. ठीक है, यही बात हमने आपको pronoun के फर्स्ट क्लास में भी बताया था। नाउन को रिपीट नहीं होने देना चाहिए, और नाउन को रिपीट होने से बचाने के लिए ही हम लोग यूज करते हैं pronoun का। किसका यूज करते हैं, pronoun का यूज करते हैं। ठीक है, english grammar कहता है कि हम नाउन को रिपीट नहीं होने देंगे। बात समझ में आई? तो नाउन को रिपीट होने से बचाने के लिए, उसकी पुनरावृत्ति को रोकने के लिए हम लोग यूज करते हैं pronoun का। अब देखिए यहाँ पे ये जो प्राइस रिपीट किया है, इसकी जगह हम लोग क्या यूज कर लेते हैं, तो then के बाद यूज कर लेंगे that of. That of का यूज क्यों कर रहे हैं, क्योंकि प्राइस कैसा होता है, सिंगुलर होता है। ठीक है, तो नाउन को रिपीट होने से बचाने के लिए, ऐसे सेंस में नाउन को रिपीट होने से बचाने के लिए सिंगुलर रेफरेंस में हम लोग यूज करते हैं दैट का, और प्लूरल रेफरेंस में हम लोग यूज करते हैं दोज का। ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो दैट और दोज का यूज हम लोग रेस्पेक्टिवली करते हैं। एक और एग्जाम्पल लेते हैं हम। अगला example, the climate, The climate of Ranchi Ranchi is is better than is better than the climate better than the climate of Pune. अब आप यहाँ जरा ध्यान से देखिए, इस सेंटेंस में क्या रिपीट हो रहा है। इस सेंटेंस में आपको रिपीट होता हुआ दिखाई देता है क्लाइमेट, ठीक है। अब इसको दो तरीके से आपके एग्जाम में पूछा जाता है। पहला तरीका ऐसे लिखा हुआ मिले, दूसरा तरीका इसी क्वेश्चन को दूसरे तरीके से आपके एग्जाम में जैसे पूछा जाता है, अब हम वो दिखाना चाह रहे हैं। अब देखिए यहाँ से ये गायब कर देगा, ठीक है। The climate of Ranchi is better than Pune. अच्छा, अब ये बताइए चर्चा किसकी हो रही है? क्लाइमेट की। चर्चा किसकी हो रही है? क्लाइमेट की। रांची के क्लाइमेट की तुलना हो रही है पुणे से। मतलब इस सेंटेंस में यह बताया गया कि पुणे से बेहतर है रांची का क्लाइमेट। अब ग्रामर का कॉन्सेप्ट ये है, english grammar का कॉन्सेप्ट ये है कि comparison is made between two similar things. तुलना हमेशा दो समान चीज़ों में होती है, तुलना हमेशा दो समान चीज़ों में होती है। इसको ठीक से समझिएगा। क्लाइमेट का तुलना क्लाइमेट से होगा। जैसे हम कहें कि माई शू, यहाँ जरा देखिए, my shoes are better better than you. यहाँ जरा इस सेंटेंस में देखिए, मेरे जूते तुमसे बेहतर हैं, ये कैसे हो सकता है? ये क्या है? जूता है। और इसका कंपैरिजन इस सेंटेंस में, गिवन सेंटेंस में किससे हो गया? यू से, ठीक है। अब हम क्या है भाई? हम क्या है? एक लिविंग बीइंग है, इंसान है। इंसान का तुलना जूते से कैसे हो सकता है? हम जिसके लिए यू का यूज कर रहे हैं वो यूज क्या होगा? कोई ना कोई लिविंग बीइंग होगा, कोई इंसान ही होगा। अब जरा सोचिए कि जूता इंसान से बेहतर कैसे हो सकता है और इंसान का जूते का कैसे कंपैरिजन हो सकता है? Not possible. मतलब यहाँ पे कहने का अर्थ ये होगा कि मेरे जूते तुम्हारे जूते से बेहतर हैं, ये हो सकता है। बात समझ में आ रही है? इस सेंटेंस में कहने वाले का सेंस ऐसा रहा होगा कि मेरे जूते तुम्हारे जूते से बेहतर है, मेरा टीवी तुम्हारे टीवी से अच्छा है, मेरा मोबाइल तुम्हारे मोबाइल से अच्छा है या ख़राब है, ठीक है। कोई शादीशुदा इंसान हो, दो फ्रेंड हो या दो एनमिटी हो, दुश्मन हो, तो वो कह सकते हैं कि मेरी बीवी तुम्हारी बीवी से अच्छी है, वगैरह वगैरह। बात समझ में आ रही है? तो यहाँ पे हम लोगों को क्या करना होता है कि या तो नाउन रिपीट करके देगा या नाउन को मिसिंग कर देगा। तो इन दोनों ही सेंसेस में हम लोग इसका यूज करते हैं, सिंगुलर के लिए यूज करते हैं दैट ऑफ का, प्लूरल के लिए यूज करते हैं दोज ऑफ का। ऑफ यदि गिवन होगा तो हम लोग दैट और दोज का रेस्पेक्टिवली प्रयोग करेंगे सिंगुलर और प्लूरल के रेफरेंस में। जैसे ये क्लाइमेट, क्लाइमेट क्या है? एब्स्ट्रैक्ट नाउन। एब्स्ट्रैक्ट नाउन कैसा होता है? अनकाउंटेबल। अनकाउंटेबल कैसा होता है? सिंगुलर। वर्ब कैसा लेता है? सिंगुलर। बात समझ में आ रही है? तो ये जो क्लाइमेट है, रांची के क्लाइमेट का तुलना पुणे से नहीं होगा बल्कि पुणे के क्लाइमेट से होगा। बात समझ में आ रही है? तो क्लाइमेट क्या है? एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, सिंगुलर है, सिंगुलर है, तो हम लोग यहाँ पे क्या यूज करेंगे? हम लोग यहाँ पे यूज करेंगे that of, that of Pune. बात समझ में आ रही है? और सिमिलरली नीचे वाले क्वेश्चन में हम लोग क्या करेंगे, तो शूज कैसा होता है? ये होता है प्लूरल। वर्ब कैसा लेता है? लेता है प्लूरल। और यहाँ पे लगा हुआ भी है, आपको दिख भी रहा है। अब हम इस सेकंड वाले क्वेश्चन में क्या करेंगे, इस then के बाद यहाँ पे यूज करेंगे हम those of, those of you, those of you. बात समझ में आ रही है? तो इस तरीके से इनका क्वेश्चन आपके एग्जाम में दिखाई पड़ता है, आपसे पूछा जाता है। ठीक है, अब थोड़ा सा इंटेरोगेटिव भी पढ़ ले हम लोग। इंटेरोगेटिव में क्या कॉन्सेप्ट है? अब देखिए, जितने भी दुनिया के डब्ल्यू एच इंटेरोगेटिव वर्ड हैं, इंटेरोगेटिव का मतलब क्या होता है भाई? तो आप समझते हैं how, what, when, where, etcetera. ठीक है, तो ये जितने भी डब्ल्यू एच इंटेरोगेटिव वर्ड हैं, इनमें बहुत सारा कंफ्यूजन होता है। कंफ्यूजन क्यों होता है, इसकी चर्चा हम लोग करते हैं, क्योंकि यही काम करते हैं इंटेरोगेटिव का। किसका काम करते हैं? इंटेरोगेटिव pronoun का काम करेंगे, इंटेरोगेटिव एडजेक्टिव का काम करेंगे, इंटेरोगेटिव एडवर्ब का काम करेंगे। और किसका काम करेंगे? यही कभी-कभी काम करते हैं एक्सक्लेमेटरी pronoun का, यही काम करते हैं relative pronoun का, यही काम करते हैं रिलेटिव एडवर्ब का। बात समझ में आई? तो कम से कम ये दो प्रकार का रोल प्ले करते हैं, इंटेरोगेटिव एंड रिलेटिव। अब इंटेरोगेटिव pronoun में भी होता है, एडजेक्टिव में भी होता है, एडवर्ब में भी होता है, तीनों जगह इंटेरोगेटिव हो गया। रिलेटिव दो जगह होता है, relative pronoun में भी होता है, रिलेटिव एडवर्ब में भी होता है। ठीक है, बात समझ में आ रही है। लेकिन रिलेटिव एडवर्ब के रूप में आपको कहीं पढ़ाया नहीं जाता है, हम भी आपको नहीं पढ़ाएंगे। उन दोनों का मिला जुला कॉन्सेप्ट जिस प्रकार से आपके SSC exam में पूछा जाता है, हम उसको यहीं पे pronoun के क्लास में ही आपको डील कर देंगे। ठीक है, ताकि pronoun में जिस तरीके से pronoun प्लस एडवर्ब मिला के क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है रिलेटिव के सेंस में, वो सब का सब एक साथ आपका क्लियर हो जाए। और चाहे pronoun के रूप में पूछे या एडवर्ब के रूप में पूछे रिलेटिव का कॉन्सेप्ट, उस क्वेश्चन को आप हर बार आसानी से बना सकें और अपना सिलेक्शन आप खुद का करवा सकें। ठीक है, चलिए तो अब यहाँ से देखें जरा इनका कॉन्सेप्ट क्या है, कैसे हम लोग पहचाने कि कब ये रिलेटिव हो जाता है और कब ये इंटेरोगेटिव हो जाता है। देखिए इनमें से कोई भी दुनिया के डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड हो, ठीक है, उनको हिंदी में ट्रांसलेट करने पे यदि उसका फर्स्ट लेटर ज से शुरू हो, किससे? ज से शुरू हो, तो वही काम करता है रिलेटिव का, और तब सेंटेंस के लास्ट में लगा होता है फुल स्टॉप। क्या लगा होता है? फुल स्टॉप, हिंदी में पूर्ण विराम। लेकिन यदि किसी डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड को हिंदी में ट्रांसलेट करने पर उसका फर्स्ट लेटर शुरू होता है क से, किससे? किससे शुरू होता है? क से शुरू होता है, तो वही काम करता है इंटेरोगेटिव का, क्वेश्चन पूछने का। ठीक है, जैसे हम लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, व्हाट इज योर नेम, तुम्हारा नाम क्या है, तुम कहाँ जा रहे हो, तुम जिनसे मिलकर आ रहे हो, तुम जिनसे मिलकर आ रहे हो वो हमारे पड़ोस में रहती हैं। बात समझ में आ रही है? जिनसे, जैसे गाना आपने सुना, जिनकी चाहत में अखियां तरसी, ठीक है, जिसकी आंखें झुकी झुकी, ठीक है, किससे शुरू हो रहा है? ज से। बात समझ में आ रही है? किससे शुरू हो रहा है? ज से। ज से शुरू हुआ तो क्या हो गया? रिलेटिव। ठीक है, अब इनका कॉन्सेप्ट जैसे आपके SSC exam में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, हम शुरू कर रहे हैं यहाँ से इंटरोगेटिव से, अभी रिलेटिव हम आपको नहीं पढ़ा रहे हैं। तो कॉन्सेप्ट यह है कि कोई भी डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड हो, क्या हो? डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव, इंटरोगेटिव बोले तो क वाला, अब क मतलब आधा क भी हो सकता है, पूरा क भी हो सकता है। आधा का मतलब जैसे व्हाट, क्या, ऐसा होता है, तो ये आधा क है जिसको हम लोग क हलंत भी बोलते हैं। ठीक है, तो क के हाफ वाले क से हो या पूरे वाले क से हो, हमें इससे कोई मतलब नहीं है, क से होना चाहिए। इसके ठीक पहले यहाँ पे दैट का यूज़ हम लोग नहीं करते, इसके ठीक पहले हम लोग यहाँ पे दैट का यूज़ नहीं करते। ठीक है, एक और कॉन्सेप्ट सीखिए। अगला कॉन्सेप्ट ये है कि यदि कोई भी डब्ल्यू एच वर्ड इंटेरोगेटिव का रोल प्ले कर रहा हो, यानी क वाले में ये शामिल हो, तो इसके तुरंत बाद यहाँ पे कोई ना कोई हेल्पिंग वर्ब आएगा और उसके बाद इधर कोई ना कोई नाउन या pronoun आएगा। ठीक है, कोई ना कोई सब्जेक्ट इधर आएगा। और सेंटेंस के लास्ट में क्या लगा होता है, तो लास्ट में लगा होता है क्वेश्चन मार्क। बात समझ में आ रही है? ठीक है, चलिए तो अब इनके बाद हम लोग चलते हैं थोड़ा सा स्लाइड की तरफ और देखें इन पर बेस्ड क्या कुछ क्वेश्चन है अपने पास। ये देखिए, ये दैट ऑफ हम लोग पढ़ लिए, that of, those of, this that, the those, इसको पढ़ लिया हम लोगों ने। डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव भी हम लोगों ने पढ़ लिया। अब चलते हैं क्वेश्चन की तरफ।
यहाँ पे आइए क्वेश्चन को देखिए, देम शूज आर माइन। तो जूता कैसा होता है भाई? प्लूरल होता है। अब ये देम क्या है? ऑब्जेक्टिव केस है। कौन सा केस है ये? ऑब्जेक्टिव केस है। तो यहाँ पे ऐसा नहीं होगा। अब इसकी जगह हम लोग क्या यूज़ करेंगे? तो इसकी जगह हम लोग यूज़ करेंगे देम की जगह दोज. क्या यूज़ करेंगे? दोज. क्यों यूज़ करेंगे? क्योंकि ये कैसा है? प्लूरल। वो अब कैसा लेगा? प्लूरल। और यही अभी थोड़ी देर पहले हमने आपको बताया था कि दोज हो या दीज हो, उसके बाद आने वाला नाउन और वर्ब सब का सब कैसा रहता है? प्लूरल होता है। ठीक है, तो ये नाउन था, प्लूरल था, ये वर्ब है, प्लूरल है, तो ये कैसा होगा? ये भी प्लूरल होगा। तो अब आंसर देख लें हम लोग, आंसर क्या बनेगा हमारा? आंसर बनेगा option number A. Clear? Answer क्या बनेगा? Option number A. Next चलते हैं आगे, नेक्स्ट स्लाइड में। अगला स्लाइड देखिए क्या है हमारा। इस क्वेश्चन को आप खुद से एक बार सॉल्व करने का प्रयास कीजिए। The climate of Hyderabad is better than Chennai. तो बेटर देन चेन्नई नहीं होगा। आंसर क्या बनेगा हमारा? आंसर बनेगा बेटर देन, देन के बाद हम यहीं पे यूज करेंगे दैट ऑफ। ठीक है, next, you may not realise it but the weather of Barbados during Christmas is like New York in June. Like, अब किसकी चर्चा हो रही है? वेदर की। बारबाडोस का जो वेदर है वो क्रिसमस के दौरान जैसा होता है वैसा ही न्यूयॉर्क में जून में वेदर होता है। तो वेदर का तुलना होगा वेदर से। बारबाडोस के वेदर का तुलना हो रहा है न्यूयॉर्क के वेदर से। अब वेदर क्या है भाई? फिर से वही बात, जैसे क्लाइमेट होता है abstract noun singular, in the same वो वेदर भी होता है एब्स्ट्रैक्ट नाउन सिंगुलर। तो यहाँ पे हम लोग क्या यूज करेंगे? लाइक के बाद यहाँ पे हम लोग यूज करेंगे दैट ऑफ। क्या यूज करेंगे? That of. तो इस कैटेगरी के क्वेश्चन को बनाना आपने सीख लिया। अब इसके बाद कुछ नए पैटर्न के क्वेश्चन को आइए हम लोग यहाँ से सॉल्व करना शुरू करें। इस क्वेश्चन में भी कुछ वैसे ही बातें हैं, आगे बढ़ते हैं हम लोग, यहाँ भी कुछ वैसा ही है। चलिए इसको हम लोग बनाते हैं, थोड़ा आसान है और चूंकि आपके एसएससी प्रीवियस ईयर में पूछा गया है इसलिए इसको आप बनाएंगे तो कॉन्फिडेंस थोड़ा सा आपका बढ़ेगा। शुरुआत करते हैं सेकंड क्वेश्चन से। The population of Mumbai is greater than, greater than in any city in the USA. अब देखिए मुंबई के पॉपुलेशन का तुलना किससे हो रहा है? यूएसए के पॉपुलेशन से होगा। तो यहीं पे हम लोग यूज करेंगे पॉपुलेशन के लास्ट में देखिए क्या लगा हुआ, I O N, I O N, that is a noun तो है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, सिंगुलर है। ठीक है, तो ये सिंगुलर है। अब सिंगुलर को रिपीट होने से बचाने के लिए हम लोग क्या यूज करेंगे? तो हम लोग यूज करेंगे दैट ऑफ। तो देन के बाद क्या यूज करेंगे? That of in any city in USA.
ठीक है, चलिए थर्ड क्वेश्चन भी जरा बनाते चलें। The Indian way of thinking is superior to most of the countries of the world. अब बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो सकता है? इस क्वेश्चन का आंसर हम आपको यहाँ पे नहीं बताने वाले हैं। इसका आंसर वैसे ही बनेगा, लेकिन आंसर आपको करना होगा कमेंट बॉक्स में। ठीक है, ऊपर वाले का आंसर भी आप करेंगे कमेंट बॉक्स में। तो यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम और चलते हैं कुछ आगे के क्वेश्चन की तरफ। ये भी कुछ वैसा ही है, तो इस क्वेश्चन का आंसर भी आप कहाँ करेंगे? कमेंट बॉक्स में करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट, ये भी कुछ वैसा ही क्वेश्चन है। यहाँ देखिए those of का एग्जाम्पल है, इसको हम लोग देखते हैं। चलिए, India GDP is most likely to grow by six percent higher than those of US. तो अमेरिका का जो जीडीपी है और इंडिया का जो जीडीपी है, ठीक है, इनका कंपैरिजन हो रहा है। Those of, अब यहाँ आप बताइए कि यहाँ पे then के बाद those of का यूज़ करें या that of का यूज़ करें। सबसे पहले आप देखिए कि कंपैरिजन इंडिया के जीडीपी यूएस के जीडीपी का हो रहा है या जीडीपी के ग्रोथ का हो रहा है। इसको ज़रा ठीक से आप समझिए। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और थोड़ा सा हम आपको टाइम दे देते हैं, आसानी से आप सोच लीजिए। तो आशा करते हैं अब तक आप ट्राई ज़रूर कर चुके होंगे। देखिए इस ग्रोथ का और ग्रो का कोई चर्चा नहीं है इंडिया के जीडीपी और यूएस के जीडीपी का। अब जीडीपी क्या है भाई? सिंगुलर है। देखिए यहाँ पे दिख भी रहा है, वो भी लिया हुआ है सिंगुलर। तो यहाँ पे हम लोग those of का यूज़ नहीं करेंगे, those of की जगह क्या यूज़ करेंगे? That of का यूज़ करेंगे। ठीक है, बहुत आसान था। अब आइए यहाँ से हम लोग डिस्ट्रीब्यूटिव को पढ़ना शुरू करते हैं और देखें कि ये डिस्ट्रीब्यूटिव होता क्या है। तो क्या होता है डिस्ट्रीब्यूटिव? जैसा कि अभी अभी थोड़ी देर पहले हमने आपको बताया, this that these those, ये चार के चार होते हैं डेमोन्स्ट्रेटिव। और ठीक इसी प्रकार से डिस्ट्रीब्यूटिव जो होता है, ये डिस्ट्रीब्यूटिव, डिस्ट्रीब्यूटिव, अब ये डिस्ट्रीब्यूटिव क्या होता है भाई? डेमोन्स्ट्रेट का मीनिंग होता था दिखाना, प्रदर्शित करना। डिस्ट्रीब्यूट का मीनिंग क्या होता है? बांटना, वितरित करना। ठीक है, तो ये ऐसे pronoun हैं और ये pronoun होने के साथ साथ एडजेक्टिव है। जैसे अभी अभी थोड़ी देर पहले हमने आपको डेमोन्स्ट्रेटिव पढ़ाया, डेमोन्स्ट्रेटिव में this that these those हमने आपको बताया, तो हमने आपको बताया कि ये चारों के चारों pronoun भी होते हैं, एडजेक्टिव भी होते हैं। इन the same way ये जो डिस्ट्रीब्यूटिव है ये भी केवल चार ही होते हैं। चार कौन कौन से हैं भाई? तो ये ईच, एवरी, Either, neither, either and neither. इसी को हम में से कुछ लोग ईदर और नीदर भी पढ़ते हैं, ठीक है। तो ये बेसिकली चार ही हैं। अब इसी में आप देखेंगे कि एवरी में कभी वन जोड़ दिया जाता है, ठीक है, कभी बॉडी जोड़ दिया जाता है, ठीक है, तो वो डुअल रोल प्ले करता है। बेसिकली इसी कॉन्सेप्ट को ये फॉलो करता है। तो डिस्ट्रीब्यूटिव भी केवल चार ही हैं और ये चारों के चारों भी एडजेक्टिव का रोल भी प्ले करते हैं, pronoun का रोल भी प्ले करते हैं। इनका कॉन्सेप्ट भी वैसा ही है। यदि इन चारों में से किसी का प्रयोग नाउन के तुरंत पहले किया जाए, कहाँ किया जाए, नाउन के तुरंत पहले किया जाए, तो यही कहलाते हैं एडजेक्टिव। और यदि इनका प्रयोग वर्ब के तुरंत पहले किया जाए, विदाउट नाउन किया जाए, तो इसी को हम लोग कहते हैं, क्या कहते हैं, तो इसी को हम लोग कहते हैं pronoun. कौन सा pronoun? Distributive pronoun, ठीक है। अब ये चारों के चारों कैसे होते हैं? सिंगुलर होते हैं। तो पॉइंट नंबर वन यहाँ से हम लोग लिखते चले। पॉइंट नंबर वन, ये चारों के चारों कैसे होते हैं? तो ये चारों के चारों होते हैं सिंगुलर, और इनके बाद जो वर्ब आएगा वो वर्ब कैसा होगा? सिंगुलर। तो इसको थोड़ा सा और अच्छे तरीके से हम लिखें। <clears throat> पहला, पहला कॉन्सेप्ट इसका, और थोड़ा सा और अच्छे तरीके से लिखें तो इसको ऐसे ना लिख के हम लोग कैसे लिख लें, तो थोड़ा सा फॉर्मेट चेंज करते हैं। देखिए रूल वन, डिस्ट्रीब्यूटिव लिखते हैं इसके बदले, क्योंकि डिस्ट्रीब्यूटिव में ये चारों इंक्लूड हो जाएंगे। अब कोई भी डिस्ट्रीब्यूटिव हो, distributive pronoun हो, डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव हो, इसके बाद कोई भी डिस्ट्रीब्यूटिव हो, ईच एवरी इधर इधर, इसके बाद यहाँ यदि कोई नाउन आए या वर्ब आए, ठीक है, तो ये सब का सब कैसा होता है, सब का सब रहेगा सिंगुलर। ये सब का सब कैसा रहेगा, सिंगुलर रहेगा, ठीक है। एक और कॉन्सेप्ट देखिए हम लोग कि कोई भी डिस्ट्रीब्यूटिव हो, क्या हो, डिस्ट्रीब्यूटिव हो, डिस्ट्रीब्यूटिव के बाद या तो देखिए नाउन आता है या वर्ब आता है, ठीक है, ये दोनों मिलेंगे आपको। और इसके बाद कभी-कभी पॉसेसिव एडजेक्टिव आपको दिखाई देगा। क्या दिखाई देगा? पॉसेसिव एडजेक्टिव, पॉसेसिव एडजेक्टिव दिखाई देगा। तो इन में से कोई भी आए, यानी किसी भी डिस्ट्रीब्यूटिव के बाद कोई भी नाउन आए, वर्ब आए, पॉसेसिव एडजेक्टिव आए, इन तीनों में से कोई भी आपको कहीं भी दिखाई दे तो आप कसम खा लीजिए कि हमेशा और हमेशा इनको कैसा रखेंगे, सिंगुलर रखेंगे। कैसा रखेंगे? हमेशा और हमेशा सिंगुलर रखेंगे। कैसा रखेंगे? तो हमेशा और हमेशा हम लोग इनको सिंगुलर फॉर्म में रखेंगे, ठीक है। अब आइए इन कॉन्सेप्ट पर बेस्ड हम लोग कुछ क्वेश्चन को सॉल्व करें, लेकिन सॉल्व करने के पहले कुछ क्वेश्चन का एग्जाम्पल लेने के पहले एक दो और इनके रूल बचे हैं, आइए उनको भी हम लोग सीख लें, उनको भी ख़त्म कर लें और फिर सबका एक साथ एग्जाम्पल लेते हैं। अब देखिए इनका तीसरा जो रूल है वो क्या कहता है, कहता है कि कोई भी डिस्ट्रीब्यूटिव हो, क्या हो, कोई भी डिस्ट्रीब्यूटिव हो, कोई भी डिस्ट्रीब्यूटिव हो, कोई भी डिस्ट्रीब्यूटिव हो, इसके बाद यदि ऑफ आ जाए, डिस्ट्रीब्यूटिव यानी ईच एवरी ईदर और नीदर, ईच एवरी आइदर और नाइदर, इसके तुरंत बाद यदि यहाँ आपको ऑफ दिखाई दे, ऑफ के बाद अब यहाँ पे जो भी नाउन या pronoun लिखा जाए, क्या लिखा जाए, नाउन या pronoun लिखा जाए, क्या लिखा जाए, नाउन या pronoun लिखा जाए, तो ये कैसा रहेगा, तो ये रहेगा प्लूरल। इसको ठीक से समझिए, किसी भी डिस्ट्रीब्यूटिव के तुरंत बाद यदि ऑफ आए तो ऑफ के बाद जो भी नाउन या pronoun लिखा जाएगा वो कैसा रहेगा, प्लूरल रहेगा, but the verb will be singular. Verb कैसा रहेगा, सिंगुलर रहेगा। और उस वर्ब के आगे जो पॉसेसिव एडजेक्टिव आएगा, क्या आएगा, पॉसेसिव एडजेक्टिव आएगा, ये पॉसेसिव एडजेक्टिव भी कैसा रहेगा, तो ये भी रहेगा सिंगुलर। कैसा रहेगा, सिंगुलर। मतलब इसका फॉर्मेट देखिए कहाँ से चल रहा है, distributive plus of plus noun pronoun plus verb plus possessive adjective, ये पूरा एक साथ है, ठीक है। अब चूंकि बोर्ड पे उधर राइट साइड में जगह नहीं था इसलिए हमने इसको यहाँ पर लिखा है, तो इसको अलग से नहीं लिखना है। आप अपने कॉपी में जब इसको लिखेंगे तो इसको लिखेंगे कहाँ, वर्ब के बाद, इसके बाद यहीं प्लस का साइन बनाएंगे और वहीं पे इसको लिखेंगे, ठीक है। हमने आपको पिछले क्लास में बताया था, आप में से कुछ बच्चों को परेशानी इसलिए होती है क्योंकि वो जब वीडियो देख रहे होते हैं उस टाइम नोट्स बना रहे होते हैं, तो थोड़ा सा देखते हैं फिर पॉज करके फिर नोट्स बनाते हैं। भाई वीडियो आपके पास फ्री में अवेलेबल है, ये वीडियो कहीं जाने वाला नहीं है, तो इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, आपको परेशान नहीं होना है। आप एक बार जब पहली बार देखेंगे तो देख के पहले इसको आराम से समझिए, समझना ज़्यादा ज़रूरी है लिखने के कंपैरिजन में, ठीक है। तो एक बार पहले वीडियो को आप आराम से देख लीजिए, सेकेंड टाइम आराम से बैठ के उसको लिखिए। सेकेंड टाइम लिखते, अ, लिखते समय जब आप इसका नोट्स बनाएंगे तो नोट्स बनाते समय आप चूँकि पहले से इसको समझ चुके हैं और अब जब आप देख देख कर उसको लिखेंगे तो सारी चीज़ें फिर से वो आपके ब्रेन में क्या हो जाएगी, रिवाइज हो जाएगी। इससे क्या होगा कि आपका जो पकड़ है समझने का या क्वेश्चन को सॉल्व करने का, ये और बेहतर बनेगा और यही आपका सिलेक्शन करवाएगा, ठीक है। चलिए तो आते हैं अब इनके कुछ एग्जाम्पल की तरफ। जैसे every one of them are ready, ready to, ready to help, help her चलिए इस क्वेश्चन को जरा हम लोग देखें। इस क्वेश्चन में जरा ध्यान से देखें, यहाँ क्या दिखाई दे रहा है आपको। एवरी वन, इसमें वन लग गया, इसको देख के आप घबराएंगे नहीं, ठीक है। इसमें एवरी लगा हुआ है कि नहीं लगा हुआ है? लगा हुआ है। एवरी के बाद देखिए यहाँ पे ऑफ लग गया, लग गया, ठीक है। अब इसके बाद ये देखिए इसको कैसा होना चाहिए, प्लूरल। ये देम किस फैमिली का मेंबर है? दे फैमिली का मेंबर है। तो दे कैसा होता है? प्लूरल होता है। प्रेपोजिशन के बाद क्या था? ऑब्जेक्टिव के साथ है, इसलिए यहाँ पे क्या लगा हुआ है? ऑब्जेक्टिव केस लगा हुआ है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे ये जो वर्ब आया है, ये वर्ब कैसा होना चाहिए? ये होना चाहिए सिंगुलर। तो यहाँ पे हम लोग सिंगुलर फॉर्म में क्या लिखेंगे? तो सिंगुलर फॉर्म में हम लोग आर की जगह क्या लिखेंगे? आर की जगह लिखेंगे इज। बात समझ में आ रही है? ठीक है। और अब हम आपको थोड़ा सा बताते चलें, आप में से कुछ बच्चे क्या करते हैं कि, अ, SSC का फॉर्म लास्ट में भरने का इंतज़ार करते रहते हैं, ठीक है। तो SSC का फॉर्म भरने के लिए किसी भी फीमेल कैंडिडेट को कोई भी चार्ज पे नहीं करना होता है, ठीक है। तो किसी भी उम्र की, किसी भी तरह की कोई महिला हो, बालिका हो, ठीक है, स्त्री हो, लड़कियां हो, छात्राएं हों, वो सारी छात्राएं फॉर्म भर सकते हैं निःशुल्क। तो इसलिए विशेष रूप से फीमेल जेंडर को तो 100% जाके फॉर्म भरना चाहिए जिनकी उम्र 18 साल हो गई है, ठीक है। और शैक्षणिक योग्यता सीजीएल के लिए ग्रेजुएशन उनकी हो, CHSL का जब आएगा तब उसका भरेंगे, ठीक है। इस बात को ठीक से समझिए, बट उनका उम्र 27 से नीचे होना चाहिए। तो 18 से 27 के बीच में जिनका हो, ऐसी सारी फीमेल कैंडिडेट जाके आज ही फॉर्म भर दीजिए। अब रही बात लड़कों की, छात्रों की, तो छात्रों के संदर्भ में हम लोग बात करें तो ऐसे मेल कैंडिडेट, मेल कैंडिडेट जिनका कैटेगरी होता है जनरल या ओबीसी, उनको मात्र 100 रुपये पे करना होता है। और ओबीसी के नीचे जितने कैंडिडेट होते हैं, यानी कि एससी एसटी कैटेगरी में जितने कैंडिडेट होते हैं, उनको एक भी रुपया पे नहीं करना होता है। तो एससी एसटी कैटेगरी के जितने भी बच्चे हैं, प्लीज़ आप आज ही जाइए और जाके जल्दी से SSC का फॉर्म भर दीजिए। आप लास्ट डेट का इंतज़ार मत कीजिए, क्योंकि लास्ट डेट का जो बच्चे इंतज़ार कर रहे होते हैं, जो लोग एक दो साल पहले कभी लास्ट डेट में फिल करने का प्रयास किए होंगे, तो आप याद करके देखिए SSC का सर्वर 3-4 दिन पहले से डाउन हो जाता है और आपका फॉर्म फिल नहीं हो पाता, ठीक है। तो ऐसी गुस्ताखी आप न करें, जल्दी से जल्दी भर दें। रही बात जनरल प्लस ओबीसी कैंडिडेट जो हैं, मेल कैंडिडेट जो हैं, 100 रुपये का टेंशन आप न लें, 100 रुपये बहुत सारे इधर उधर आपके हाथ से होते रहते हैं, ठीक है। तो अपने करियर को फोकस करें, जल्दी से जल्दी फॉर्म भर दें, फॉर्म भर के आप टेंशन फ्री हो जाइए और अपने तैयारी को ज़ोर शोर से शुरू कीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ से। अब इनके बाद हम लोग चलते हैं कहाँ पे, तो स्लाइड की तरफ और कुछ क्वेश्चन को सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। तो आइए हम चलते हैं सीधा स्लाइड की तरफ।
बिना किसी देरी के और ढेर सारे क्वेश्चन को यहाँ पे हम लोग सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले ये आपके 2019 में जो CHSL 2019 का पूछा गया ये क्वेश्चन है जो कंडक्ट हुआ था कब, 2020 में। तो आइए इस क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। इस क्वेश्चन को देखिए क्या करें। सबसे पहले यहाँ पे आपको क्या दिखाई दिया, ईच। अब ईच के बाद ये देखिए प्लेयर्स, तो ये जो प्लेयर है ये कैसा होना चाहिए था, तो ये होना चाहिए था सिंगुलर। हमने आपको क्या बताया, एरर बस तीन ही चार जगहों पे आएगा। कहाँ कहाँ, तो डिस्ट्रीब्यूटिव में कोई एरर नहीं मिलेगा, जनरली यहाँ पे एरर आपको दिखाई नहीं पड़ता है। एरर कहाँ दिखाई पड़ता है, इसके बाद यहाँ जो नाउन आता है इसमें मिलेगा, वर्ब आता है इसमें मिलेगा, या ये जो पॉसेसिव एडजेक्टिव आता है यहाँ पे मिलेगा। इन्हीं तीनों में से किसी एक सेक्शन में एरर देखने को मिलता है और यदि ये तीनों ही सेक्शन करेक्ट है तो आपका सेंटेंस करेक्ट है, आपका आंसर बनता है नो एरर। ठीक है, चलिए तो बोर्ड को क्लीन करते हैं और आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले ये ईच क्या मिला, डिस्ट्रीब्यूटिव। ये प्लेयर क्या है, नाउन है, तो यहाँ पे वर्ब मिल सकता है। ये मस्ट मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब है, तो इसमें कहीं कोई एरर हो ही नहीं सकता। और किसी भी मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब के बाद आप इस रूल को याद रखेंगे, इस रूल पर बेस्ड क्वेश्चन बार बार आपके एग्जाम में दिखाई पड़ते हैं। कोई भी मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब हो, इसके बाद यदि यहाँ कोई भी मेन वर्ब आए, क्या है, मेन वर्ब आएगा, तो ये रहता है अपने फर्स्ट फॉर्म में। कौन से फॉर्म में, हमेशा और हमेशा अपने वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में ये लिखा जाता है। ठीक है, चलिए तो अब आते हैं यहाँ से आगे और इस क्वेश्चन में हम लोग देखें कि आगे और कुछ है क्या। ये देखिए हिज पॉसेसिव एडजेक्टिव है, सिंगुलर है, तो ये पार्ट हमारा करेक्ट हो गया, वर्ब का पार्ट करेक्ट हो गया। रॉन्ग कौन सा हो गया, नाउन का पार्ट। तो नाउन के पार्ट में आपको ये जो क्वेश्चन आपको गिवन है, कॉमन एरर का पूछा गया आपका क्वेश्चन है। और कॉमन एरर में इसमें करना क्या था कि जिस पार्ट में एरर है वो पार्ट आपको यहाँ पे नीचे दिए गए हैं और आपको बताना है कि जो चारों A B C D part given है इनमें से वो कौन सा पार्ट है जिसमें ग्रामेटिकल एरर है। तो हमारा एरर कहाँ था, प्लेयर्स वाले पार्ट में। तो प्लेयर्स वाला ऑप्शन कौन सा है, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं, हम लोग कुछ और क्वेश्चन को देखने का प्रयास करते हैं। तो आइए इन सारे क्वेश्चन को अब आप एक बार स्क्रीनशॉट लेके खुद से जल्दी से सॉल्व कीजिए। आइए अब इनको हम लोग यहाँ पे सॉल्व करने का प्रयास करते हैं साथ साथ, और इनका आंसर हम लोग यहाँ पे मैच करते चले। यहाँ देखिए एवरी मेल एंड फीमेल, अब ये देखिए मेल कैसा है, सिंगुलर, करेक्ट हो गया। फीमेल कैसा है, सिंगुलर, ये भी करेक्ट हो गया। ठीक है, अब देखिए इसको आप एंड से कनेक्ट कर दीजिए, और से कनेक्ट कीजिए, कॉमा से कनेक्ट कीजिए, इससे कहीं कोई फर्क नहीं पड़ता। ये डिस्ट्रीब्यूटिव है तो सब कुछ सिंगुलर रहेगा, ठीक है। ऑफ नहीं होना चाहिए, ऑफ है तो ऑफ के बाद आने वाला नाउन या pronoun केवल प्लूरल होगा, बाकी सारी चीज़ें सिंगुलर। यदि ऑफ नहीं है, डिस्ट्रीब्यूटिव के तुरंत बाद यदि ऑफ नहीं है तो आप उसको एंड से जोड़े हो, कॉमा से जोड़े हो, कुछ भी कर लीजिए, सब कुछ कैसा रहेगा, सिंगुलर। तो ये भी सिंगुलर हो गया, ये भी सिंगुलर, दोनों करेक्ट हो गया। शुड मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब हो गया, ये वर्ब का पार्ट भी करेक्ट हो गया। आगे चेक करें, ये देखिए ये देयर क्या है, पॉसेसिव एडजेक्टिव। देयर किस फैमिली का मेंबर है, दे फैमिली का। हमने आपको pronoun के फर्स्ट क्लास में बताया था, सेकंड क्लास में भी बताया था कि ऐसे बच्चे जो pronoun का टेबल याद नहीं किए हों जरूर से याद कर लीजिए। यदि आपको याद नहीं हो पाता है तो कम से कम उस टेबल को लिख, लिख करके कागज़ पे आप अपने साथ रखिए। कब? जब आप इस वीडियो को देख रहे हो तब, ठीक है। तो आप उस टेबल को ज़रा खोल के देखिए, ये देयर दे फैमिली का मेंबर है और हमने आपको बता रखा है कि किसको प्रेफर करना है, मेल को। जब तक सेंटेंस में ये स्पष्ट नहीं हो जाए कि pronoun का प्रयोग हमें फीमेल के लिए करना है, हम लोग हमेशा और हमेशा किसको प्रेफर करेंगे, तो हम लोग प्रेफर करेंगे मेल को। तो सिंगुलर नंबर मेल में कौन सा pronoun हम लोग यूज़ करते हैं, ही का यूज़ करते हैं, ठीक है, ये ही का यूज़ करते हैं। अब इसका देखिए possessive adjective, he, his, his, him, यही हमने आपको लिखवाया था टेबल में। तो ही के बाद क्या था, यहाँ पे हिज था, ये वाला हिज हम लोग यूज करेंगे। तो इस देयर की जगह हम क्या यूज करेंगे, देयर की जगह यूज करेंगे हिज का। क्लियर बात समझ में आई? चलिए क्लीन करें। Next, each of these boys, ये देखिए ऑफ लग गया, ऑफ लग गया तो ये कैसा हो गया, प्लूरल, प्लूरल हो गया तो ये करेक्ट हो गया। वर्ब कैसा चाहिए, सिंगुलर। ये देखिए वर्ब कैसा लिखा हुआ है, प्लूरल, तो क्या करें, प्ले का प्लेज इन द ग्राउंड, ठीक है। नेक्स्ट, ये देखिए ईच एंड एवरी, इसको आपस में दो डिस्ट्रीब्यूटिव को एंड से जोड़ दिया, हमें इससे कोई मतलब नहीं है। आगे आप चेक कीजिए, ये क्या मिला, नाउन कैसा होना चाहिए, सिंगुलर, ये सिंगुलर है, करेक्ट है। इसके बाद वर्ब कैसा होना चाहिए, सिंगुलर, ये देखिए वर्ब कैसा लिखा है, प्लूरल, तो क्या बना दे इसको, singular, to do this work, ठीक है। बात समझ में आ रही है, आगे बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर आप सब लोग बनाकर करेंगे कमेंट बॉक्स में। कहाँ करेंगे, कमेंट बॉक्स में आंसर करेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ से इस क्वेश्चन को छोड़ देते हैं, काफ़ी इजी है। इन सारे क्वेश्चन का आंसर भी आप कहाँ करेंगे, कमेंट बॉक्स में करेंगे, ठीक है। कुछ क्वेश्चन हम आपके लिए जानबूझकर छोड़ रहे हैं, ये सारे उसी कॉन्सेप्ट पर बेस्ड क्वेश्चन हैं। चलिए इस क्वेश्चन नंबर थर्ड का, थर्ड क्वेश्चन का आंसर आप जरा कीजिए, थर्ड का और सेकंड का, इन दोनों क्वेश्चन का आंसर आप कीजिए। अब भी क्या अभी यही हम लोग कर लें।
चलिए डिस्कस किया जाए। देखिए नीदर मिला, नाइदर, नाइदर के बाद क्या आ गया, रोहित नॉर रितेश। तो नाइदर के साथ नॉर आता है, आइदर के साथ और आता है, हमें इससे कोई एतराज़ नहीं है। ये रोहित सिंगुलर है, करेक्ट है, ये रितेश सिंगुलर है, करेक्ट है, वो अब देखिए सिंगुलर है, ये भी करेक्ट हो गया। अब ये क्या बचा, पॉसेसिव एडजेक्टिव। पॉसेसिव एडजेक्टिव कैसा होना चाहिए, तो पॉसेसिव एडजेक्टिव होना चाहिए सिंगुलर। और देखिए यहाँ पे जेंडर स्पष्ट है, रोहित एंड रितेश, तो हम लोग क्या यूज़ कर लेंगे, हिज। यदि यहाँ पे सिर्फ स्टूडेंट लिखा होता तो स्टूडेंट से हमें पता नहीं चलता कि वो मेल है या फीमेल है, तो हमें नहीं पता चलता, फिर भी हम यहाँ क्या लिखते, हिज, न कि हर। लेकिन यदि यहाँ पे लिखा होता वुमेन कैंडिडेट, फीमेल कैंडिडेट, ठीक है, तो जैसे ही महिला का जेंडर स्पष्ट हो गया कि यहाँ पे हमें पॉसेसिव एडजेक्टिव का या किसी pronoun का यूज़ हमें करना है किसके लिए, क्लियर है कि फीमेल के लिए, तो जैसे ही फीमेल की क्लैरिटी आ जाए इस हिज को कन्वर्ट कर देंगे हम हर में, ठीक है। लेकिन जब तक फीमेल जेंडर स्पष्ट न हो हमेशा हम लोग यूज़ करेंगे हिज का। ऊपर वाले क्वेश्चन में देखिए नीदर, नीदर के बाद क्या आ गया, ऑफ, ऑफ के बाद देखिए चिल्ड्रन प्लूरल है, ये पार्ट करेक्ट हो गया। वो अब ये चला गया पास्ट में, अब इसे हमें कोई मतलब नहीं है क्योंकि जो वर्ब का सेकंड फॉर्म होता है उसका यूज सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ भी होता है और प्लूरल सब्जेक्ट के साथ भी एज इट इज होता है। अब इस देयर को हम लोग क्या करेंगे, तो देयर की जगह यूज़ कर लेंगे हिज, ठीक है। बात समझ में आ रही है। क्वेश्चन नंबर जो वन था, ईच ऑफ, ईच के बाद ऑफ, ऑफ के बाद ये कैसा होना चाहिए, प्लूरल है, प्लूरल। वो अब कैसा होना चाहिए, सिंगुलर, तो इसमें क्या करें, इस लगा दें। बात समझ में आ गई, क्लियर है। चलते हैं यहाँ से आगे। तो ये कुछ ऐसे क्वेश्चन हैं जो आपके लिए गिवन होते हैं, आप ही को इसको सॉल्व करना होता है। तो ये क्वेश्चन भी आपके प्रीवियस ईयर में पूछा गया है, इसको भी आप सॉल्व करेंगे, आंसर करेंगे कमेंट बॉक्स में। अब हम लोग यहाँ से आते हैं, ये देखिए क्या है, one body thing all none. ये क्या होता है, इसको हम लोग कहते हैं इंडिफिनिट pronoun. क्या कहते हैं इसको, इंडिफिनिट pronoun. अब ये इंडिफिनिट क्यों होता है, इसको इंडिफिनिट क्यों बोलते हैं, इन सब का रीज़न हम लोग यहाँ से समझना शुरू करते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि हम सब लोग यहाँ पे ऑफलाइन क्लासरूम में पढ़ाई कर रहे हैं, ठीक है, कल्पना कीजिए, और जो दरवाज़ा है उसको सामने से कोई नॉक कर दे, इस तरीके से आवाज़ आई, हम सब लोग अंदर हैं, दरवाज़ा मान लीजिए बंद है, तो हमें ये तो पता है कि दरवाज़ा कोई नॉक कर रहा है, खटखटा रहा है, लेकिन क्या हमें पता है कि सामने दरवाजे के उस साइड पीछे बाहर पिंटू दरवाज़ा नॉक कर रहा है कि मुन्नी नॉक कर रही है कि शीला नॉक कर रही है? हमें पता है नहीं। ठीक है, तो ऐसे अननोन व्यक्ति के लिए हम कौन सा pronoun यूज़ करें? ठीक है, हमको ये पता नहीं है कि वो रामू है कि मुकेश है कि मुन्नी है कि शीला है। ठीक है, तो यदि इनके लिए हमें pronoun का यूज़ करना हो तो ऐसे ही pronoun को हम लोग कहते हैं इंडेफिनिट pronoun. मतलब ये कुछ ऐसा pronoun होता है, ये एक ऐसा pronoun होता है जिससे किसी व्यक्ति या वस्तु के डिफिनिट सेंस का एक्सप्रेस नहीं होता है। डिफिनिट होने का सेंस एक्सप्रेस नहीं होता है, वहाँ कोई भी हो सकता है, रामू हो सकता है, मुन्ना हो सकता है, मुन्नी हो सकती है, शीला हो सकती है, सालू हो सकती है। ठीक है, कोई भी हो सकता है, आपका दुश्मन भी हो सकता है, कोई रॉबर भी हो सकता है, कोई डकैत भी हो सकता है। ठीक है, बात समझ में आई? तो ऐसे केस में इसको हम लोग पहचानेंगे कैसे? देखिए बड़ा आसान है इनको पहचाना। यदि किसी यदि किसी वर्ड के एंडिंग में आपको वन बॉडी, वन बॉडी या थिंग ये लगा हुआ दिखाई दे, वन बॉडी या थिंग, ये सारे के सारे तीनों क्या हैं? सफिक्स हैं। अब इनका एग्जाम्पल होना चाहिए, जैसे समवन, समबडी, ठीक है, समथिंग। तो सम से बना लीजिए, नो से बनाइए, एनी से बनाइए, ऐसा कोई भी वर्ड जिसके लास्ट में वन बॉडी या थिंग लगा हो उसको हम लोग क्या कहेंगे? तो उसको हम लोग कहेंगे इंडेफिनिट pronoun. क्या कहेंगे? इंडेफिनिट pronoun कहेंगे। ठीक है, अब इनके अलावा कुछ और भी सीखे हम लोग। ये तो वन बॉडी थिंग की बात हो गई। अब ये जो वन या बॉडी लगा होता है, वन या बॉडी लगा होता है किसी वर्ड के एंड में, इसका यूज़ हम लोग करते हैं लिविंग के लिए। किसके लिए करते हैं? तो लिविंग के लिए करते हैं। ठीक है, बात समझ में आ रही है। और जिस वर्ड के लास्ट में थिंग लगा हो उसका यूज़ हम लोग करते हैं नॉन लिविंग के लिए। किसके लिए? नॉन लिविंग के लिए करते हैं। ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब अगला और आपके पास बच गया, क्या बच गया भाई? तो आपके पास बच गया ऑल। अब देखिए ऑल का कॉन्सेप्ट थोड़ा सा है कंफ्यूजन से भरा हुआ। इनका कॉन्सेप्ट है कि ऑल का यूज़ यदि काउंटेबल के रेफरेंस में किया जाए, ऑल का यूज़ यदि काउंटेबल के रेफरेंस में किया जाए तो इसी को हम लोग मानते हैं प्लूरल। इसको थोड़ा क्लीन करके हम लिख रहे हैं, ऑल का यूज यदि सी एन, सी एन बोले तो काउंटेबल नाउन के रेफरेंस में किया जाए, काउंटेबल नाउन के लिए किया जाए तो हम लोग इसी को मानेंगे प्लूरल। और तब इसके बाद जो कुछ भी आएगा, इसके बाद कोई नाउन आए या वर्ब आए, जो आए सब का सब लिखा जाएगा प्लूरल। किंतु ऑल का प्रयोग यदि अनकाउंटेबल नाउन के रेफरेंस में किया जाए तो इसके बाद यहाँ नाउन या वर्ब जो भी आएगा सब का सब कैसा लिखा जाएगा, तो सब का सब लिखा जाएगा सिंगुलर। इस बात को ठीक से समझिए, हम लोग कैसे समझें। अब हम लोगों के पास ये एक कंफ्यूजन क्रिएट होता है, सर आप तो पढ़ाते हैं, आपको सब आता होगा, या आपने रट्टा मार लिया होगा कहीं से, ठीक है, जैसे कुछ लोग ऐसा किया करते हैं, कहीं से रट्टा मार लिए, आए यहाँ पे सब वोमिट कर दिए। अब हम लोगों के सामने, स्टूडेंट के सामने, विशेष रूप से ऐसे स्टूडेंट के सामने जिनकी इंग्लिश वीक होती है, उसको ये पता ही नहीं चलता कि ये क्या बोल गए सर, ये कब काउंटेबल के रेफरेंस में हो रहा है, कब अनकाउंटेबल के रेफरेंस में हो रहा है, ये हमें कैसे पता चलेगा सर। तो हम या ऐसे जो बच्चे हैं जो इंग्लिश में वीक होते हैं, यहाँ पे फिर से फंस जाते हैं। यही कारण है कि बच्चे इंग्लिश पढ़ना नहीं चाहते। अब इसके लिए हम आपको डिटेल में समझा रहे हैं, इसको थोड़ा ठीक से समझिए। फिर इसको हम चेंज करते हैं, ठीक है। हम कहें all is used which was in the cooker, in the cooker, ठीक है। हम ये भी कह सकते हैं ऑल राइस इज यूज्ड, ठीक है। इसको ठीक से समझिए, आप ध्यान दीजिए, यहाँ पे हम आपको सिखाकर छोड़ेंगे कि हम लोग कैसे समझें कि ऑल का यूज काउंटेबल के रेफरेंस में हो रहा है या अनकाउंटेबल के रेफरेंस में हो रहा है। यहाँ देखिए, ये राइस क्या है, अनकाउंटेबल, अनकाउंटेबल के रेफरेंस में हो रहा है, इसलिए इसी को हम क्या मानेंगे, सिंगुलर। वर्ब कैसा दे रहे हैं, सिंगुलर। राइस कैसा होता है, अनकाउंटेबल होता है। बात समझ में आ रही है। चलिए ऊपर वाले में चलें। All is used which was in the cooker. अब कुकर में क्या होगा, खाने पीने का सामान होगा, ठीक है। अब आप ब्लेजर का बटन तो रखेंगे नहीं, कुकर में ये पेन तो रखेंगे नहीं, बुक तो रखेंगे नहीं। बात समझ में आ रही है। तो यहाँ पे आपको क्लू मिल जाता है कि इसका यूज किस रेफरेंस में हो रहा है। जैसे आपके टीवी के स्क्रीन पे कुछ वर्षों पहले एक ऐड आता था, बी आई एस गोल्ड का जो हॉलमार्क होता था, बी I S hallmark का। एक सुंदर सी महिला आती थी, एक सुंदर सी महिला आती थी और उसका एक पंच लाइन होता था, टैगलाइन होता था। क्या था भाई, स्टेटमेंट क्या था उसका? स्टेटमेंट होता था, all that glitters is not gold, प्रत्येक चमकती वस्तु सोना नहीं होती। अब दुनिया में कितनी चीज़ें चमक रही है, क्या हम लोग काउंट कर सकते हैं? नहीं काउंट कर सकते। किसी की आंखें चमक रही है, किसी के बाल चमक रहे हैं, किसी के गाल चमक रहे हैं। कभी गर, गर्मी के दिनों में आप देखेंगे सड़कों पे कि जो आपको मिरेज देखने को मिलता है। हिंदी मीडियम के बच्चे समझिए कि जिसको हम लोग मृग मरीचिका कहते हैं। जैसे पक्की सड़कों पे जब चल रहे होते हैं तो आपको लगता है कि आगे पानी भरा हुआ है, झील है, ठीक है, या कम से कम पानी गिरा हुआ है, और जब आप उसके नज़दीक पहुंचते हैं तो वहाँ पानी तो है ही नहीं। ठीक है, बात समझ रही है, बात समझ में आप सबको आ रही है। तो इस तरीके से ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो चमक रही हैं, हम लोग सबको काउंट नहीं कर सकते क्योंकि वो काउंटिंग के दायरे से बाहर है। बात समझ में आई? ठीक है, अब काउंटेबल के रेफरेंस में देख लें। मान लीजिए कि हम लोग यहाँ पे एक ऑफलाइन क्लास में पढ़ रहे हैं, ठीक है, और बाहर से आपके ऑफिस से कोई आए, हमसे पूछे, सर आज आपके क्लास में कितने बच्चे एब्सेंट हैं, ठीक है, और हम उस पूछने वाले कैंडिडेट को आंसर करें all are present, all are present. यहाँ जरा देखिए ध्यान से, ऑल आर प्रेजेंट टुडे। अब बताइए तो क्या कलम, क्या ब्लेजर, क्या मोबाइल कहीं प्रेजेंट हो सकता है? कि प्रेजेंट वही होगा जो हमारे आपके जैसा इंसान होगा, ठीक है, चाहे उसकी उम्र छोटी सी हो, छोटा सा बच्चा हो या बड़ा हो, यही होगा। तो या तो ये किसी क्लास के बारे में कहा जा रहा होगा, या किसी मीटिंग के बारे में कहा जा रहा होगा, किसी ग्रुप के बारे में, ग्रुप मेंबर्स के बारे में पूछा जा रहा होगा, ठीक है। तो क्लास की बात करें, ग्रुप मेंबर की बात करें, ग्रुप की बात करें, ऐसे कहीं भी सेंस में हम लोग बात करें तो आप सोच सकते हैं कि इस ऑल का यूज़ किसके लिए हो रहा है, इंसान के लिए हो रहा है। अब आप खुद बताइए कि जो इंसान है वो मेल हो सकता है, फीमेल हो सकता है, बच्चा हो सकता है, बूढ़ा हो सकता है, बट ये काउंटेबल है कि नहीं है? काउंटेबल है या नहीं है? काउंटेबल है। तो काउंटेबल के रेफरेंस में यूज हो गया, इसलिए इसी को हम लोग क्या मान लिए यहाँ पे, प्लूरल। और वर्ब कैसा दे दिए, प्लूरल। ये भी करेक्ट और ये भी करेक्ट। बात समझ में आ रही है? चलिए तो अब चलते हैं हम लोग स्लाइड की तरफ और कुछ क्वेश्चन के माध्यम से हम लोग खुद को चेक करने का प्रयास करें कि हम लोगों ने जो पढ़ा क्या उसका यूज़ करके हम क्वेश्चन को सॉल्व कर पा रहे हैं या नहीं। चलते हैं इस क्वेश्चन की तरफ। When we reached there nobody were. अब देखिए नोबडी, यहाँ क्या लगा हुआ है, वर। आप हो गए परेशान।
सेकंड क्वेश्चन में देखें, in my opinion Vikas has failed to follow none of the instructions. अब आप फिर हो गए परेशान, इनका क्या कॉन्सेप्ट है भाई? तो ये कॉन्सेप्ट शायद हम लोग पढ़ना भूल गए। आइए इसको भी थोड़ा सा कंटिन्यू कर लें। देखिए इनका कॉन्सेप्ट क्या था। कॉन्सेप्ट ये था कि यदि किसी वर्ड के एंडिंग में आपको वन बॉडी या थिंग देखने को मिलता है, वन बॉडी या थिंग देखने को मिलता है, तो उसको हम लोग इनडिफिनिट pronoun तो कहते ही हैं, ये होते हैं सिंगुलर। और इसके लिए यदि कोई वर्ब यूज किया जाए तो ये वर्ब कैसा रहेगा, ये वर्ब भी लिखा जाता है सिंगुलर। कैसे लिखा जाता है? सिंगुलर, ठीक है। लेकिन नन के साथ थोड़ा सा अलग है। क्या अलग है भाई? नन के बाद यदि यहाँ ऑफ आ जाता है तो देखिए नन में यहाँ पे वन लगा हुआ है। और ये कॉन्सेप्ट हम लोगों ने नाउन में भी पढ़ा था, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में भी पढ़ा था। क्या पढ़ा था भाई? वन या बॉडी हो, इसके बाद यदि ऑफ आए, ऑफ के तुरंत बाद यहाँ कोई नाउन या pronoun जो भी लिखा जाए तो इन दोनों में से जो भी आए ये कैसा रहेगा? Plural. But the verb will be, ये वर्ब जो होगा ये कैसा रहेगा? तो वर्ब कैसा लिखते हैं हम लोग? यहाँ लिखते हैं सिंगुलर। कैसा लिखते हैं? सिंगुलर। बात समझ में आ रही है। अब ये देखिए none of plus noun pronoun ये लिखा जाएगा प्लूरल, लेकिन इसके बाद यदि यहाँ कोई वर्ब यूज करेंगे तो वर्ब को रखेंगे सिंगुलर। ठीक है, बात समझ में आ रही है। चलिए अब आते हैं हम लोग फिर से क्वेश्चन की तरफ। तो सेकंड वाले क्वेश्चन में देखिए ये यहाँ पे आपको क्या दिखाई दिया? नन। नन के बाद क्या लगा हुआ है? ऑफ। ऑफ के बाद चेक कीजिए, ये इंस्ट्रक्शन नाउन आया, आगे वर्ब नहीं है। इसको कैसा होना चाहिए? प्लूरल। ये है कैसा? प्लूरल। तो इस सेकंड वाले क्वेश्चन का आंसर क्या बन गया? Option number D, no error. चलते हैं ऊपर वाले में। ऊपर वाले में देखिए ये नो बॉडी, इसके लास्ट में क्या लगा है? बॉडी। ठीक है, इसको कैसा मानते हैं? सिंगुलर। वर्ब कैसा देंगे? सिंगुलर। तो इस वर्ब की जगह हम क्या यूज करेंगे? वॉज। वर्ब की जगह क्या यूज करेंगे? वॉज का यूज करेंगे। क्लियर है? चलिए बोर्ड को क्लियर करें, थोड़ा सा और आगे निकले। इनका आंसर आप कर सकते हैं। क्या करेंगे इसका आंसर हम लोग? तो इसका आंसर होगा ऑल ऑफ हर। अब देखिए यहाँ पे इसका रेफरेंस में हमने आपको पहले भी बताया था, सब्जेक्ट ऑफ एग्रीमेंट में भी बताया था। क्या बताए थे भाई? तो कोई भी प्रेपोजिशन हो, प्रेपोजिशन के बाद यहाँ जो भी नाउन या pronoun लिखा जाता है ये क्या होता है? इस प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट होता है, और ऑब्जेक्ट कभी भी सब्जेक्ट नहीं होता। ठीक है, फिर हमने आपको बताया था किसी भी प्रेपोजिशन के पहले और बाद में दोनों जगहों पे कोई नाउन या pronoun आए, ठीक है, तो जहाँ कहीं नाउन आता है उसके जगह pronoun आ सकता है।
तो ऐसे सिचुएशन में यहाँ जो वर्ब आता है ये वर्ब किसके अकॉर्डिंग होता है? प्रेपोजिशन के पहले वाले के अकॉर्डिंग होता है। अब ये देखिए यहाँ पे वर्ब कैसा लगा हुआ है? प्लूरल, ठीक है। अब ज़रा ध्यान दीजिए, आप यदि हर एवरी लगाएंगे, माने एवरी यदि आ गया तो वर्ब कैसा हो जाना चाहिए? सिंगुलर। अब देखिए ऑल इन हर, उसमें सब, ऐसा नहीं होता। ऑल ऑफ हर, उसका सब, ये सब कुछ, ठीक है। तो ये देखिए ऑल आ गया, और इसका यूज किसके लिए किया जा रहा है? आंसर के लिए। अब आंसर आप एग्जाम में जाके जो आंसर करते हैं, आप अपने एसएससी एग्जाम में जाके जितने क्वेश्चन का आंसर करेंगे वो सारे काउंटेबल होंगे कि अनकाउंटेबल? काउंटेबल, ठीक है। तो यहाँ पे ऑल का यूज किया गया काउंटेबल के रेफरेंस में, इसलिए इसके बाद आने वाला ये भी प्लूरल और ये वो भी प्लूरल। तो हमारा आंसर क्या बनेगा? आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ से। कितना आसान है और कितने आसानी से आप देखिए कि आप इन सारे क्वेश्चन के आंसर किए जा रहे हैं। तो इन तीनों क्वेश्चन का आंसर आप खुद से करेंगे, कहाँ करेंगे? कमेंट बॉक्स में करेंगे, हम वहीं पे इसका आंसर करेंगे। ये कुछ उसी तरीके का क्वेश्चन है, तो ये भी कुछ उसी टाइप का क्वेश्चन है। यहाँ पे आते हैं हम लोग, इसको जरा बनाने का प्रयास करें। देखिए there is dash in my class who can solve this problem. जो टीचर है डिसअपॉइंटेडली, डिसअपॉइंट का मीनिंग क्या होता है? निराश होकर। जैसे हम आपको यहाँ पढ़ा रहे हैं, मान लीजिए कि हम लोग किसी ऑफलाइन क्लास में होते तो हम लोग एक क्लासरूम में होते, आप सब लोग सभी बच्चे यहाँ पे बैठे हुए होते, हम सामने से बोर्ड पे खड़ा होकर आपको पढ़ा रहे होते, ठीक है। और हम यहाँ से कोई क्वेश्चन आप सबों से पूछते, चलो भाई आप सबों के लिए एक क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर आप में से देखते हैं कौन-कौन से बच्चे, कितने बच्चे कर पा रहे। और यदि आप में से कोई भी नहीं करता, जैसे अभी हम लोग वन बॉडी थिंग पढ़ रहे थे, उससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन हम आपसे पूछें और आप में से कोई भी नहीं करता तो मुझे बड़ा दुख होता, अफसोस होता, गम होता, और बड़े अफसोस के साथ हम आपको कहते कि देखिए ये जो क्वेश्चन है ये इस क्लास में बैठा हुआ कोई भी कैंडिडेट नहीं बना पाया, ये बड़े दुख की बात है। तो हम दुखी हो जाते, निराश हो जाते, वही है डिसअपॉइंटेडली। तो डिसअपॉइंटेडली मतलब निराशाजनक रूप से टीचर ने कहा, शिक्षक ने कहा, there is dash in my class who can solve this problem, मतलब हमारे क्लास में कोई भी ऐसा नहीं है जो इस क्वेश्चन को बना सके। तो हम क्या करेंगे, सेंस जा रहा है नेगेटिव, तो हमारा आंसर होगा nobody, that is option number B. ठीक है, काफ़ी आसान सा क्वेश्चन है। तो आशा करते हैं कि ये कॉन्सेप्ट आप सीख गए होंगे। और ये चूँकि आपके SSC एग्जाम में पूछा गया है, तो इसको आप ज़रूर से यहाँ पे सॉल्व करें। आइए इनको हम लोग यहाँ पे सॉल्व करें। A youth is dash who is not a child any more and is yet to enter adulthood. अब यूथ क्या होता है, देखिए आपको लग रहा है कि यहाँ पे नॉट लग गया है। अब यहाँ पे थोड़ा सा एक और डिफरेंस या आपको थोड़ी सी परेशानी हो सकती है। देखिए ये जो सम है और एनी है, दोनों में क्या डिफरेंस है। सम का यूज़ करते हैं हम लोग पॉजिटिव सेंस में। सेंटेंस का जब टोन पॉजिटिव हो तो हम लोग किसका यूज़ करते हैं, सम का यूज़ करते हैं। किंतु सेंटेंस का टोन यदि नेगेटिव हो, कैसा हो, नेगेटिव हो, तो उसको एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं एनी का। किसका यूज़ करते हैं? अब ये जो हु है, हु से इधर दूसरा क्लॉज शुरू हो रहा है, यानी कि सेंटेंस का दूसरा पार्ट इधर शुरू हो रहा है, इससे हमें कोई मतलब नहीं। हमें यदि इसका टोन इस साइड होता है, यानी कि ये नेगेटिव टोन इस साइड होता है जहाँ पे हमें फिल करना है, उधर वाले पार्ट में होता, उधर वाले क्लॉज यानी कि क्लॉज या सेंटेंस में होता, उपवाक्य या वाक्य में होता, तो हम यूज़ करते नेगेटिव वर्ड का, या हम यूज़ करते एनी वन का। चूँकि ये नेगेटिव वाला वर्ड इस साइड है, दूसरे पार्ट में है, तो हमें उससे कोई मतलब नहीं है। अब हमारा आंसर क्या हो जाएगा, समवन। क्या हो जाएगा, someone, that is positive word हम यूज़ करेंगे। ठीक है, तो काफ़ी आसान था। आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ से, और चूंकि ये क्वेश्चन भी आपके SSC exam में पूछा गया है, इसलिए आइए इसको हम लोग ज़रूर बनाएंगे। चलिए इसको आप सब लोग बनाइए। अब आइए हम लोग यहाँ पे इसका आंसर मैच करें। देखिए यहाँ पे आंसर क्या हो सकता है, एनीथिंग, नथिंग, समथिंग, एवरीथिंग। सबके लास्ट में देखिए क्या लगा हुआ है, थिंग लगा हुआ है। सब क्या है, इंडिफिनिट pronoun है। क्या है, सब है इंडिफिनिट pronoun. और चूंकि सबके लास्ट में थिंग लगा हुआ है, अर्थात यहाँ पे हमें, अ, नॉन लिविंग थिंग के लिए यूज करना है। अब बताइए यहाँ पे आंसर क्या हो सकता है, मिसिंग, एनीथिंग डालें। The project is good but there is dash missing to make it excellent work. जो प्रोजेक्ट है वो अच्छा है, लेकिन इसमें कुछ ना कुछ मिसिंग है जो इसको एक्सीलेंट वर्क बनाने से रोक रहा है। ठीक है, तो एक्सीलेंट बनाने में कुछ ना कुछ कमी है, तो हमारा आंसर क्या बनेगा, समथिंग, कुछ ना कुछ। अब ये सब काफ़ी आसान सा सेक्शन है, इसको आप खुद से भी बना सकते हैं। अब यहाँ से ये जो विच का सेक्शन है, यहाँ से हम लोग पढ़ना शुरू करेंगे अपने अगले क्लास में। ठीक है, तो आज के क्लास को हम लोग यहीं पे विराम देते हैं, यहीं पे समाप्त करते हैं, कंक्लूड करते हैं। आप सबों का बहुत बहुत आभार। और हाँ, यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इसे प्रभावित हो सकें, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इसे लाभान्वित हो सकें और इसका लाभ उठाकर ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे खुद का सिलेक्शन करवा सकें। ठीक है, तो इस तरीके से यदि आप करेंगे तो हमारा आपका सबका उद्देश्य पूर्ण होगा।
ठीक है, तो अब आज के इस लेक्चर को हम लोग यहीं पे समाप्त करते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।